बिल्कुल यही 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 तो बात मैं कह रहा हूँ कि प्रधानमंत्री ने जो जो अपना एजेंडा संभाला था, सबका साथ सबका विश्वास के साथ 2014 में जो शुरुआत की थी, उसमें सबका प्रयास भी जोड़ा, अब सबका विश्वास भी जोड़ दिया है। और यही चारों गाइडिंग प्रिंसिपल उनके अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति में उनके काम आ रहे हैं कि जितने ग्लोबल साउथ के देश हैं, जितने गरीब देश हैं, उनकी आवाज़ बुलंद करना, उनको जो संकट है उनको दूर करने में अमीर देशों की ताकत का इस्तेमाल करना। तभी तो आपको याद होगा जब यूक्रेन संकट हुआ और अफ्रीका के देशों में और दुनिया के कई भागों में खाद्य संकट पैदा हुआ था, प्रधानमंत्री ने कहा था कि अपनी अपनी सीमाओं को खोलिए, अब इस आतंकवाद और इस लड़ाई का अब दौर खत्म हो गया है, सभी स्टेक होल्डर्स को सामने आना चाहिए। तो चिंता पूरी दुनिया की है और यही कारण है कि प्रधानमंत्री इन्हीं बातों से दुनिया के तमाम देशों में और दिमाग के दुनिया के तमाम राष्ट्राध्यक्षों की नज़र में उनका कद काफ़ी बढ़ा है। उनकी बात अब सुनी जा रही है, दुनिया उनकी बात को बहुत ध्यान से अब सुन रही है। और यही बात जी ट्वेंटी में भी मुझे लगता है, जी ट्वेंटी के जो biden भी आएंगे और तमाम देश के राष्ट्र, राष्ट्राध्यक्ष आएंगे, सबको यही संदेश देंगे वो।
मैं दो उदाहरण अपने दर्शकों के सामने इस वक्त रखना चाहती हूं। अभी हालिया दिनों में बीते सवा साल पहले जब रूस यूक्रेन का युद्ध हुआ, अमिताभ जी, भारत चाहता तो खामोश रह सकता था क्योंकि रूस से हमारे बहुत पुराने बहुत प्रगाढ़ संबंध है, लेकिन वहां भी भारत के प्रधानमंत्री ने खुलकर कहा हम शांति प्रिय देश हैं, हम चाहते हैं कि रूस और यूक्रेन का जो भी विवाद हो वो खत्म हो जाए। ये उन्होंने सवा साल पहले भी ये बात कही थी और अभी हालिया दिनों में भी उन्होंने दोहराई है। कोरोना के वक्त में अगर उन्होंने ताकतवर देशों को अगर सहायता पहुंचाई तो उन तमाम छोटे छोटे देशों को भी वो साथ लेकर चले जिन्हें बहुत जरूरत थी कि भारत हर स्तर पे उन तक मदद पहुंचाए।
बिल्कुल, कोरोना कोरोना एक उदाहरण है प्रधानमंत्री मोदी की अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति का। अगर कोरोना के खिलाफ, कोरोना जब से शुरू हुआ, आपको याद होगा उस समय प्रधानमंत्री ने कहा था कि जो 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 सार्क के देश हैं जिसमें पाकिस्तान भी शामिल है, इन तमाम देशों को जिनकी सीमाएं लगती हैं एक दूसरे की मदद करें। अगर आपको हेलीकॉप्टर की ज़रूरत हो, आपको राहत पहुंचाने की ज़रूरत हो, आपको दवाएं पहुंचाने की ज़रूरत हो, आप एक दूसरे से संपर्क करें। ये बात और है पाकिस्तान उसमें शामिल नहीं हुआ, लेकिन वहाँ से प्रधानमंत्री ने चीज़ों को पकड़ा और उन्होंने पूरी दुनिया को यह संकेत दिया। भारत में उन्होंने रिसर्च डेवलपमेंट को बढ़ाया, भारत उन पहले देशों में बना जिसने सस्ती दवाई बनाई, कोरोना का टीका डेवलप किया। पहले याद है पोलियो का टीका भारत आने में 20 साल लग गए थे, कालाजार का टीका दुनिया में डेवलप हो गया था, भारत में विदेशी कंपनियों ने 20 साल तक नहीं दिया था।
बहुत वक्त लगा था जी।
तो अब भारत स्वावलंबी हो चुका है, भारत अपनी मुश्किलें आसान करने के लिए सक्षम है और यही बात कोरोना ने साबित कर दी है कि भारत की आबादी, और प्रधानमंत्री ने अपने इस इस इंटरव्यू में और पहले के इंटरव्यू में यही कहा है कि भारत की जनता की क्षमता पर उनको पूरा भरोसा है और यही कारण है कि भारत अब पूरी ताकत के साथ और पूरे कॉन्फिडेंस के साथ प्रधानमंत्री भारत का पक्ष सामने रख रहे हैं और दुनिया में भारत ही नहीं प्रधानमंत्री मोदी का भी कद ऊपर हो रहा है।
अब चूंकि हम भारत की बात करें, पीएम की बात कर रहे हैं और देश में विपक्षी नेता भी हैं, वो भी राजनीति करते हैं, तो हम थोड़ा उस एंगल से भी आपसे समझना चाहेंगे। ये ऐसे वक्त में इंटरव्यू हम दिखाने जा रहे हैं अपने दर्शकों को कल सुबह साढ़े सात बजे, लेकिन हमने बड़ी बातें बता दी है किन किन मुद्दे पर फोकस किया है। लेकिन इस वक्त जो भारत इंडिया का विवाद चल रहा है, इस वक्त जो विपक्षी खेमा ये कह रहा है कि नहीं बीजेपी तो हमसे डरी हुई है, एक बहुत बड़ी बैठक जी ट्वेंटी जैसा समिट और उसमें ऐसा विपक्षी खेमे का एजेंडा, क्या कहेंगे आप इसको लेकर?
देखिए, विपक्षी, विपक्ष का एजेंडा तो क्लियर रहता है हमेशा कि अब प्रधानमंत्री मोदी कुछ भी करें उसका विरोध करें, लेकिन जी ट्वेंटी एक बड़ा सम्मेलन है। मुझे याद है उन्नीस सौ हो सकता है मैं स्कूल में हुआ करता था, लेकिन भारत में नॉन अलाइंड मूवमेंट समिट हुआ था, इसी विज्ञान भवन में हुआ था और कितना हाइप हुआ था उसमें।
हाँ।
फिदल कास्ट्रो आए थे क्यूबा से, उनको, उनको, उनको लेकर कितना हाइप किया था। दुनिया भर के अस्सी देश भारत आए थे। मुझे लगता है, मुझे लगता है दूरदर्शन उस समय एकमात्र चैनल था जो लगातार उसको दिखा रहा था।
हम्म, हम्म।
तो भारत अगर ऐसी चीज़ें, ऐसी बैठकें आयोजित कर रहा है तो मुझे लगता है तमाम पार्टियों को, तमाम विरोधियों को, तमाम आलोचकों को इसमें साथ आना चाहिए कि कम से कम भारत तो आगे बढ़ रहा है। इसमें प्रधानमंत्री का मान भले ही बढ़ रहा है, लेकिन इसमें भारत की वाह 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 वाही हो रही है और आने वाले दिनों में जी।
ठीक है, अब बिल्कुल इस पे हम बहुत बात करेंगे क्योंकि ये बहुत बड़ा मुद्दा है। आ, लेकिन सब कुछ भूलकर, राजनीति से परे हटकर सबको सबसे पहले याद रखना चाहिए कि हम सब भारतवासी हैं और अगर भारत की तरक्की के लिए जी ट्वेंटी हो रहा है तो सबको एक साथ होना चाहिए। बहुत छोटे से ब्रेक के लिए रुकेंगे।